Hello friends, welcome to my channel Radhekrishanursingacademy. I hope you all were doing well. ये जो लेक्चर्स जो मैं आपको करवा रही हूँ, यहाँ पर जो है वो आपको जो अपकमिंग एग्ज़ाम है आरआरबी का जो एग्ज़ाम है हमारा nursing Superintendent के लिए, उसकी प्रेपरेशन हो रही है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं हमारे क्वेश्चन के सीरीज़ को कंटिन्यू करते हुए। क्वेश्चन देखिए, थ्रोम्बोसाइटोपिनिया स्टैंड्स फॉर। थ्रोम्बोसाइटोपिनिया जो है उसका क्या मीनिंग होता है वो यहाँ पर पूछा गया है। थ्रोम्बोसाइटोपिनिया, थ्रोम्बस जो है वो हमारे पास प्लेटलेट से वर्ड निकल कर आता है, ठीक है। सो उसी के बारे में पूछा है। ऑप्शंस देखिए, weakness of platelets aggregation, reduced platelet count, increased platelet count and normal platelet count, ठीक है। तो थ्रोम्बोसाइटोपिनिया में हमारे पास क्या होता है, रिड्यूस्ड प्लेटलेट काउंट, जो प्लेटलेट का जो काउंट है वो कम हो जाता है, ठीक है। और प्लेटलेट्स को हम और क्या बोलते हैं, थ्रोम्बोसाइट्स। क्या कहेंगे, थ्रोम्बोसाइट्स, ठीक है। जो सेल्स हैं उन्हें हम कहेंगे थ्रोम्बोसाइट्स, ठीक है। और इसका जो हमारे पास जो नॉर्मल लेवल होता है वो हमारे पास होता है 1.5 लाख से 4.5 लाख तक, ठीक है। तो यहाँ पर जो है वो आप यहाँ देख सकते हैं, ये हमारे जैसे ब्लड वेसल हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास आरबीसीज हैं और ये जो येलो कलर के जो गोल्डन से कलर के दिखाई दे रहे हैं, these are platelets, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत सारे प्लेटलेट्स हैं, नॉर्मल प्लेटलेट काउंट यहाँ पर है। जब हमारे पास जो थ्रोम्बोसाइटोपेनिया की कंडीशन हो जाती है तो वो हमारे पास जो है वो 1.4 लाख से कम हो जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है वो ये कम हो चुके हैं, तो ये यहाँ पर आप देख सकते हैं इनका अमाउंट कम हो गया प्लेटलेट्स का, ठीक है। तो thrombocytopenia is the condition that occurs when the platelet count in your blood is too low, ठीक है। नियर अबाउट uh, कम ज़्यादा तो होते रहते हैं, ठीक है। बेसिकली uh, जब हमारे पास जैसे हेमरेजिक फीवर है, डेंगू केसेस में जो है वो कम देखने को मिलते हैं। और uh, अगर ये लेस देन हमारे पास लेस देन 10,000 जो है वो चले जाते हैं तो इंटरनल ब्लीडिंग होने के चांसेस भी इंक्रीज हो जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, mitosis is a condition of. Mitosis कौन सी कंडीशन होती है? Cell breakdown, cell division without reduction of chromosomes, cell death and cell division with half chromosomes. तो यहाँ पर क्या होता है, जो सेल की जो डिवीजन होगी उसमें जो है वो क्रोमोसोम्स के जो नंबर हैं वो कम नहीं होंगे, ठीक है। So this is the right answer is the option B, cell division without the reduction of chromosomes, ठीक है। वो अगर वो डिवाइड भी हो रहे हैं तो वो same same number of chromosomes दोनों में चले जाते हैं, ठीक है। तो मैं आपको दिखा देती हूँ यहाँ पर, ये आप देखिए दिस इज माइटोसिस, ठीक है। तो जैसे ये टू एन है, तो जब इसके ऐसे फ्रेगमेंट्स बन के जब इनको ऐसे ये डिवाइड हुए, ठीक है, तो ये जैसे जैसे स्ट्रैंड्स यहाँ पर चले गए, यहाँ पर भी, तो वो इक्वल अमाउंट में दोनों तरफ आ गए। टू एन यहाँ पर था, दोनों जब डॉटर सेल्स बने तो सेम ही रह गए, ठीक है। जो क्रोमोसोमल नंबर था वो कम नहीं हुआ। मियोसिस में वो कम हो जाता है, जैसे यहाँ पर टू एन है, तो जब ये डिवाइड हुआ तो यहाँ पर ये एन एन में डिवाइड हो गए, ठीक है। तो ये यहाँ पर जो है वो नंबर जो है वो कम हो जाता है, क्रोमोसोमल नंबर जो है वो डिवाइड हो जाता है इन केस ऑफ मियोसिस, और माइटोसिस में नहीं होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the most reliable indicator of neurological function in a patient is, ठीक है। तो कोई हमारे पास न्यूरोलॉजिकल, अ, कुछ इम्पेयरमेंट का कोई अगर कोई पेशेंट है तो उसका न्यूरोलॉजिकल फंक्शन को अगर आपने असेस करना है, ठीक है, और जो मोस्ट रिलायबल इंडिकेटर होता है वो कौन सा होगा, level of consciousness, EEG, vital signs and MRI, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस, ठीक है। अ, जो लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस है, पेशेंट कितना, अ, जो है वो रिस्पॉन्ड कर रहा है, ठीक है, टाइम प्लेस कंडीशन सब चीज़ों के साथ कितना कॉन्शियस है वो, कितना अवेयर है सब चीज़ों को लेके, तो वो उसका न्यूरोलॉजिकल फंक्शन को असेस करने में वो शो करता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, chemical substances that are produced in one part of the body that regulate the activities of certain organs और groups of cells in other part of the body, ठीक है। तो कोई हमारे पास कुछ कोई सब्सटेंस है, कोई केमिकल सब्सटेंस, ठीक है, जो कोई एक पार्ट से जो है वो, अ, रिलीज़ हो रहे हैं और वो रिलीज़ होके बॉडी के किसी फर्दर किसी एक पार्ट का जो है वो वहाँ पर जाके जो वो एक्ट करेगा और उसके फंक्शंस को जो है उसने रेगुलेट करना है, ठीक है। रिलीज़ कहीं और से हो रहा है, एक्ट कहीं और पे होके जाएगा, ठीक है। तो उसे हम क्या कहेंगे, enzymes, antibodies, estrogen and hormones. So those are hormones, ठीक है। हार्मोन्स में ही ऐसा देखने को मिलता है, जैसे अगर हमारे पास पिट्यूटरी जो लोब है वो और हाइपोथैलेमस जो है, ठीक है, तो जो हमारे पास हाइपोथैलेमस है वो हमारे पास रिलीजिंग हार्मोन को सिक्रेट करता है, फिर स्टिमुलेटिंग हार्मोन जो है वो हमारे पास जो एंटीरियर और पोस्टीरियर लोब ऑफ पिट्यूटरी है वो सिक्रेट करेंगे। फिर जो यहाँ पर फर्दर हार्मोन सिक्रेट होते हैं, जैसे हमारे पास सपोज करो थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन सिक्रेट हो रहा है from the anterior lobe of pituitary, ठीक है, तो ये फर्दर जाके थायराइड ग्लैंड पर जाकर एक्ट करता है, ठीक है। तो वो आगे, अ, रिलीज़ करेगा अपने सिक्रीशंस और वो फर्दर आगे बॉडी के डिफरेंट डिफरेंट एरियाज में जाके वो हार्मोन काम करवाता है, ठीक है। तो ये पूरा जो है वो फंक्शनिंग किसकी नज़र आती है, हार्मोन्स की, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following hormones is not secreted by the posterior pituitary gland. जैसे मैंने आपको बताया कि हमारे पास टू लोब्स होते हैं पिट्यूटरी ग्लैंड के, एंटीरियर एंड पोस्टीरियर। तो यहाँ पर जो है वो बोल रहे हैं कि ऐसा कौन सा हार्मोन है इनमें से जो पोस्टीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड सिक्रीट नहीं करता है, ठीक है। तो ऑप्शंस देखिए, vasopressin, oxytocin, ADH and growth hormone, ठीक है। तो वैसोप्रेसिन और एडीएच एक ही होता है, ठीक है। Antidiuretic hormone is also known as vasopressin और ऑक्सीटोसिन, ये तीनों जो है वो हमारे पास पोस्टीरियर लोब जो है वो सिक्रीट करता है। जो नहीं करता है that is the growth hormone, जो हमारे पास जो है वो एंटीरियर लोब से सिक्रीट होता है, ग्रोथ हार्मोन, ठीक है। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या था, ग्रोथ हार्मोन, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, a way to promote trust with the patient is to, ठीक है। तो एक पेशेंट के साथ, अ, जो नर्सिंग केयर पर्सनल जो है उनको अगर ट्रस्ट बिल्डअप करना है, ट्रस्ट को प्रमोट करना है, तो किस तरीके से कर सकते हैं। ऑप्शंस देखिए, allow family members to visit whenever they want, ठीक है। तो फैमिली मेंबर्स को अलाउ करेंगे जब भी उन्होंने मिलना है पेशेंट के साथ, या अश्योर करेंगे कि patient, um, that his doctor is excellent. तो हमें पेशेंट को ये अश्योर करना है कि जो आपको जो डॉक्टर चेक कर रहे हैं बहुत ही अच्छे हैं, ठीक है।
Follow through when you say you will do the something, ठीक है। तो जो भी अगर आपने कुछ कहा है कि मैं ये आपको करूँगा, ये केयर आपके लिए प्रोवाइड करूँगा या ये चीज़ें आपके लिए प्रोवाइड करूँगा, ठीक है, पेशेंट को, तो वो आपको करना है, ठीक है। Then talk with him at length about her life, likes and dislikes, तो या तो आप उनसे काफ़ी देर तक बातें करें, उनकी लाइक्स डिसलाइक्स के बारे में जानें, ठीक है। तो यहाँ पर जो right answer that is the option C. अगर कोई, अ, हम उनसे प्रॉमिस करते हैं कि हाँ हम ये केयर आपको प्रोवाइड करेंगे, ये आपको फैसिलिटीज़ देंगे, ठीक है, जो भी उनका जो प्रोटोकॉल के अंडर आता है, तो वो चीज़ हमें करनी है। ऐसा नहीं कि हम बोले जा रहे हैं फिर कर, कर कुछ नहीं रहे पेशेंट के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, an assessment specific to safe administration of IV mannitol is, ठीक है। तो हमारे पास जो है, अ, जो आईवी मैनिटोल अगर किसी पेशेंट को दे रहे हैं, ठीक है, तो हम क्या असेसमेंट उसमें करेंगे, ठीक है, कि हमारे पास जो है वो अच्छे से जो है वो मैनिटोल जो है पेशेंट को जा रहा है और क्या उसमें हम एक फाइंडिंग चेक करेंगे। अ, ऑप्शंस देखिए, वाइटल साइंस को असेस करना है एवरी फोर आवरली, वेइंग करना है daily, urine output hourly check करनी है और लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस जो है वो एवरी फोर आवरली चेक करना है। तो यहाँ पर क्या होगा, हमें जो करना है that is the urine output को जो है वो आवरली चेक करना है। क्यों? क्योंकि जो मैनिटोल है it acts as a diuretic. कैसे एक्ट करता है? डायूरेटिक की तरह एक्ट करता है, ठीक है। तो इससे क्या होता है, जो है वो, अ, ज़्यादा यूरिन को जो है वो उसकी फॉर्मेशन होती है बॉडी के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, ताकि बॉडी, अ, यूरिन की फॉर्मेशन क्यों हो रही है, सो that कि बॉडी ज़्यादा से ज़्यादा सॉल्ट और जो एक्सेस वाटर है, ठीक है, जो बॉडी में बना हुआ है, स्टोर हुआ है, उसको बॉडी से एक्सक्रीट किया जा सके, ठीक है। और ये बेसिकली जो है वो, उम, स्वेलिंग को ट्रीट करने के लिए जो है वो हम इसको देते हैं, ठीक है। स्वेलिंग किसी भी रीज़न की वजह से हो सकती है, हार्ट में कोई प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है, किडनी में कोई प्रॉब्लम है, लीवर में कोई प्रॉब्लम है, या ब्रेन में या आइज़ के पास कोई स्वेलिंग है, तो वो सब स्वेलिंग को कम करने के लिए जो है वो हम मैनिटोल पर जो है वो पेशेंट को, अ, लगाते हैं मैनिटोल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, nursing profession can only be practised after, ठीक है। तो नर्सिंग जो प्रोफेशन है, जो नर्सिंग, अ, प्रोफेशन में जो इंडिविजुअल्स जो आते हैं, ठीक है, अगर उन्होंने अपनी प्रैक्टिस स्टार्ट करनी है, कहीं काम करना शुरू करना है, तो वो कब कर सकते हैं? आफ्टर अप्रूवल मिलने के बाद, अ, लाइसेंस मिलने के बाद, अ, वैल्यूएशन मिलने के बाद या, अ, एक्रीडिटेशन मिलने के बाद। तो यहाँ पर क्या है, लाइसेंस, ठीक है। तो लाइसेंस मिलने के बाद ही जो है वो नर्सिंग प्रोफेशन में जो है वो अपना प्रैक्टिस को स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which safety measures will you take for a drowsy patient, ठीक है। कोई पेशेंट ड्रॉजी है, ठीक है, उसको चक्कर जैसा फील हो रहा है या कुछ इस तरीके से, ठीक है, तो वहाँ पर जो है वो पेशेंट की सेफ्टी मेजर के लिए हम क्या कर सकते हैं, keep the side rails up, ठीक है। तो पेशेंट का जो बेड है उसमें जो साइड जो रेलिंग्स हैं उनको हम जो है वो, अ, अ, अप कर देंगे, ठीक है। या keep the light off, light off कर दीजिए। Keep unnecessary furniture away and keep extra linen at bed side. तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, हम जो है वो, अ, जो, जो साइड की जो रेल्स हैं उनको जो है वो अप कर देंगे, सो that patient को जो है वो इंजरी ना हो सके, कहीं वो अगर गिर गया तो उससे हम प्रिवेंट कर सकें, ठीक है। सो फॉलिंग को प्रिवेंट करने के लिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the ratio of cardiac compression and artificial breathing is, ठीक है, तो कार्डियक कंप्रेशन और आर्टिफिशियल ब्रीदिंग का जो रेशियो है वो क्या है, thirty is to two, twelve is to three और sixty is to six and fifteen is to two, ठीक है। तो यहाँ पर जो, अ, एग्जैक्ट है that is हमारे पास जो है that is thirty is to two, ठीक है। अ, थर्टी is to to जो है वो हम यूज़ करते हैं बेसिकली जब हमारे पास वन रेस्क्यू की बात हो रही है। यहाँ पर ऐसा कुछ क्वेश्चन में आंसर नहीं किया था बट मैं आपको बता रही हूँ, वन रेस्क्यू के लिए जो है वो हम थर्टी इज टू टू करते हैं, ठीक है, अ, जब हम पेशेंट को सी पी आर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है वो, अ, पेशेंट का यहाँ पर वन रेस्क्यू का होता है तो हम क्या करते हैं, थर्टी जो है वो कार्डियक कंप्रेशंस देंगे, ठीक है, और टू जो है वो उसको ब्रीथ्स देंगे, ठीक है। तो ये हम करते हैं at a rate of hundred to one twenty compressions जो है वो हमें देनी पड़ती हैं एक मिनट में, ठीक है। कितनी देंगे, हंड्रेड टू वन ट्वेंटी, अ, कंप्रेशंस, ठीक है, और उसके साथ जो है वो, अ, वन मिनट में जो है वो इतनी कंप्रेशंस जानी चाहिए, ठीक है। और जो इसका डेप्थ होगा that is to be near about two inch की डेप्थ पर जो है वो हमें इसको कंप्रेशन प्रोवाइड करना चाहिए, ठीक है। और, अ, जब हमारे पास टू रेस्क्यूर का होता है तब हमारे पास जो है वो हम उसको फिफ्टीन इज टू वन लेते हैं, ठीक है। तो फिफ्टीन इज टू वन का रेशो या समवेयर कहीं पर आपको फिफ्टीन इज टू टू भी देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ब्रीद का जो है वो वन और टू में जो है वो, अ, अप-, उसके अकॉर्डिंग ले लेते हैं, बट ये फिफ्टीन इज टू, अ, वन या टू जो है वो आपको देखने को मिलेगा अगर टू रेस्क्यूर्स होंगे तो, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, the non modifiable risk factors for hypertension include, ठीक है। नॉन मॉडिफिएबल मीन्स जिनको हम मॉडिफाई नहीं कर सकते, ठीक है, मीन्स जिनको हम चेंज नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो जिन फैक्टर्स को हम चेंज नहीं कर सकते, कोई ऐसे रिस्क फैक्टर जिनको हम चेंज नहीं कर सकते हैं हाइपरटेंशन के, ठीक है, वो यहाँ पर सभी हैं, कोई एक नहीं है, ठीक है। तो देखिए एज हमारे पास है, एज, अ, है, जेनेटिक फैक्टर्स हैं, ओबेसिटी है और सेक्स है, ठीक है। तो नॉन मॉडिफिएबल रिस्क फैक्टर्स कैसे हैं, जैसे कि एज, अगर एज के साथ हाइपरटेंशन होने के चांसेस बन जाते हैं, बट हम एज को क्या है, एज को हम उसमें, अ, मॉडिफाई नहीं कर सकते, कम ज़्यादा नहीं कर सकते। जेनेटिक फैक्टर की वजह से होगा तब भी हम इसको चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। और अगर ओबेसिटी की वजह से किसी को हाइपरटेंशन है तो उसको हम चेंज कर सकते हैं, this is a modifiable risk factor. कैसा फैक्टर हुआ, मॉडिफिएबल रिस्क फैक्टर, इसको मॉडिफाई कर सकते हैं। सेक्स को भी किसी का हम चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। तो age, genetic factors and sex जो है वो नॉन मॉडिफिएबल रिस्क फैक्टर्स में आएंगे, और ओबेसिटी जो है वो मॉडिफिएबल रिस्क फैक्टर में आता है, क्योंकि हम इसको मॉडिफाई कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। वेट कम करेंगे तो हाइपरटेंशन के चांसेस भी जो है वो डिक्रीज हो जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which one of the following is correct with regard to meaning of the term hyperkalaemia, ठीक है। तो हाइपरकैलेमिया के लिए कौन सी टर्म यहाँ पर करेक्ट है? Increase blood sugar level, increase blood cholesterol level, increase potassium level and increase urine sodium level. तो यहाँ पर जो राइट आंसर है that is the increase potassium level को ही हम बोलते हैं हाइपरकैलेमिया, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, appropriate needle size for insulin injection. Insulin injection के लिए जो है वो अप्रोप्रिएट जो है वो नीडल का साइज़ यहाँ पर पूछा गया है। तो ऑप्शंस आप देख लीजिए, 18 गॉज, 22 गॉज, 22 गॉज के डिफरेंट लेंथ के अकॉर्डिंग भी दिया है, ठीक है। इलेवन बाई टू इंच का है या 1 इंच का इलेवन बाई टू इंच का है, ठीक है, या 25 गॉज का जो है वो फाइव बाई एट इंच का है, ठीक है। तो ये जो है वो डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पर आपके पास ऑप्शन दिए हैं। जो राइट आंसर जो हमारे पास है that is the 25 gauge का है, फाइव बाई एट इंच के नियर बाई इसकी लेंथ होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which pulse is palpated to see the effectiveness of CPR. जैसे हमने अभी पीछे डिस्कस किया, ठीक है, अगर हम कार्डियोपल्मोनरी रिससिटेशन किसी का कर रहे हैं, ठीक है, तो उसमें वो उसका इफेक्टिवनेस चेक करने के लिए, ठीक है, हमें सीपीआर कब तक देना चाहिए, until you see the sign of life, ठीक है। अगर हमें लगता है कि पेशेंट ने अपना ब्रीथ स्टार्ट कर दिया है, उसका कुछ पल्स हमें फाइंड आउट हो गई, ठीक है, तो वो तब तक देंगे या जब तक हमारे पास मेडिकल हेल्प नहीं आ जाती है तब तक, ठीक है। दोनों ही ऑप्शंस में हम देंगे, या तो पेशेंट का कुछ सर्वाइवल पॉइंट आपको देखने के बाद तो स्टॉप कर दीजिए, जैसे ही कोई मेडिकल हेल्प आ जाती है तब आप उसको स्टॉप कर देना चाहिए, अनटिल हमें करते रहना चाहिए, ठीक है। और नियर अबाउट जो है वो 5 सेट्स हमें इसके करने चाहिए, ठीक है, 2 मिनट के अंदर, अबाउट 2 मिनट में हमें इसके कितने सेट कर देने चाहिए, 5 सेट, ठीक है। अ, तो यहाँ पर क्या है, कौन सी पल्स को हम, अ, जो है वो पाल्पेट करेंगे to see the effectiveness of CPR, हमें वो पल्स फील हो जाएगी, ठीक है। तो ऑप्शन देखिए, radial, temporal, carotid and femoral. तो हमें कौन सी जो है वो पल्स चेक करनी चाहिए, कैरोटिड पल्स चेक करनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट चलिए, which one of the following is not a manual mobilization technique used while performing chest therapy, ठीक है। जब हम चेस्ट थेरेपी देते हैं पेशेंट को तो मैनुअल जो है वो मोबिलाइजेशन टेक्निक्स उसमें कुछ यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इनमें से कौन सी ऐसी टेक्निक है जो उसमें नहीं आती है, coughing, clapping, percussion, vibration. So the right answer is the right answer is the vibration, ठीक है। बाकी सब उसमें आते हैं स्टेप्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, mosquito borne diseases are prevented mostly with the use of mosquito control measures, ठीक है। मॉस्किटो बॉर्न डिजीज बेसिकली हमारे पास क्या होता है, मलेरिया और डेंगू का, ठीक है। तो वो हमारे पास जो फीमेल एनाफिलीज की वजह से जो है वो हमारे पास मलेरिया होता है और डेंगू के लिए एडीज एजिप्टा है, ठीक है। वो वेक्टर की तरह काम करते हैं, ठीक है। बेसिकली वो प्रोटोजोअल जो डिजीज़ के अंदर आते हैं, पैरासिट जो होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, which of the following is not appropriate for the malaria control. सभी यहाँ पर दी गई हैं ऑप्शंस, कोई एक है जो अप्रोप्रिएट नहीं है उसको कंट्रोल करने के लिए, ठीक है। तो use of chemically treated mosquito nets, seeding of breeding places with larva eating fish and destruction to breeding places of the mosquito vector and use of mosquito repelling soap such as those with basil और citronella, ठीक है। तो हम क्या करते हैं बेसिकली मॉस्किटो नेट्स भी यूज़ करते हैं, ठीक है। और ये तो ये भी हमारे पास कुछ हमने कोई सोप वगैरह कुछ ऐसा यूज़ कर लिया उसके लिए, वो भी चलो ठीक है, ठीक है। देन जहाँ पर जो कोई ब्रीडिंग प्लेसेस हैं, ठीक है, हम वहाँ पर अगर जहाँ पर पता है हमें कि उनके लार्वास होंगे तो वहाँ पर हम कोई लार्वा ईटिंग फ़िश जो उनके लार्वास को ईट कर जाए तो वो ऐसी कुछ फिशेज़ भी उस एक एरिया में डाल सकते हैं, तो लार्वा को खा जाएंगे तो आगे प्रोडक्शन नहीं हो पाएगी, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आती हैं। क्या चीज़ नहीं आएगी, that is the destruction of the breeding places of the mosquito vector, कि जहाँ पर जो है वो मॉस्किटो के वेक्टर्स का आ, मतलब जो हमें कोई एरिया कोई प्लेस दिखाई दे तो उसको ही ख़त्म कर दो, ठीक है। तो वो इतना, हम इतना यूज़ नहीं करते हैं, बाकी सब ऑप्शंस को जो है वो हम उसको यूज़ करेंगे। कहाँ कहाँ पर जो है वो हम इसका जो ब्रीडिंग प्लेसेस उनको ख़त्म करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो बेसिकली बाकी सब चीज़ों का हम यूज़ इसमें कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which is an example of the school nurse health care provider function, ठीक है। तो स्कूल हेल्थ केयर जो नर्स हैं, ठीक है, तो उनका जो फंक्शन है वो किस तरीके से आएगा, कोई एक एग्जांपल हमें यहाँ पर बताना है। Requesting for BCG from the जो उनका जो स्कूल एंट्रेंस इम्यूनाइजेशन का जो है वो जो रीजनल हॉस्पिटल के जो यूनिट्स है तो वहाँ से हम उसमें पता कर सकते हैं, ठीक है। तो हम उसके लिए बीसीजी का कुछ रिक्वेस्ट कर सकते हैं इम्यूनाइजेशन के लिए। और conducting random classroom inspection during the measles epidemic, ठीक है, तो हम जो है वो uh, उनका जो मीजल्स एपिडेमिक के टाइम के ऊपर जो है वो क्लासरूम का एक रैंडम इंस्पेक्शन कर सकते हैं, ठीक है। And taking remedial action on an accident hazard in the school playground, ठीक है। तो जो भी आ, हम एक रेमेडियल एक्शन ले सकते हैं अगर हमें लगता है कि कोई एक्सीडेंटल हजार्ड स्कूल के प्लेग्राउंड में हो सकता है। And observing places in the school with where the peoples जो uh, मतलब स्पेंड करते हैं अपना फ्री टाइम, तो वो भी हम एरिया को अच्छे से चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो राइट आंसर बनता है that is the conducting random classroom inspection करना है ड्यूरिंग द मीजल्स एपिडेमिक की सब बच्चों को चेक करते रहना है कि हाँ कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, कोई कितना केसेस ज़्यादा तो नहीं हो रहे, वो सब चीज़ें, ठीक है। तो वो हम यहाँ पर चेक कर सकते हैं। This is the right answer. Next question देखिए, isolation of child with measles belongs to what level of prevention, ठीक है। तो अगर जो है वो हम आइसोलेट करते हैं बच्चों को जिन्हें मीजल्स हुए हैं, ठीक है, तो हम अगर उन्हें आइसोलेट कर देते हैं, ठीक है, तो वो कौन से लेवल ऑफ प्रिवेंशन में आएगा, primary, secondary, intermediate and tertiary, ठीक है। तो आइसोलेशन जो है वो हमारे पास हमेशा प्राइमरी लेवल में ही आता है, प्राइमरी लेवल ऑफ प्रिवेंशन, ठीक है, क्योंकि सेकेंडरी में जो है वो जो ट्रीटमेंट मोडालिटीज़ या डायग्नोसिस के उसमें जाएगा, ठीक है। तो हम आइसोलेशन जो ले रहे हैं वो हम प्रिवेंशन परस्पेक्टिव से प्राइमरी प्रिवेंशन में ले रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following is an advantage of a home visit, ठीक है। जब होम विजिट, होम विजिट जो करते हैं हमारे पास हेल्थ केयर पर्सनल्स, ठीक है, तो उसका क्या एडवांटेज है हमारे पास, it allows the nurse to provide nursing care to a greater number of people.
तो अगर होम विजिट करेंगे तो ज़्यादा लोगों को केयर प्रोवाइड कर पाएंगे, ये एक एडवांटेज हो सकती है। या it provides an opportunity to do first hand appraisal of the home situation. तो इससे क्या पता चलता है कि उनका जो है वो घर का क्या सिचुएशन है, ठीक है, पूरा प्रॉपर हम उन चीज़ों को चेक कर सकते हैं, ठीक है, क्या उनके इंडिविजुअल्स का कैसा वो उनका एनवायरनमेंट है, कितना वो हाइजीन मेंटेन करते हैं, क्या उनका जो है वो डिजीज़ का जो उन्होंने क्या मतलब क्या रीजंस हो सकते हैं कि वो लोग इतने बीमार रह रहे हैं, ठीक है, ये क्या क्या उनका जो है वो लाइफस्टाइल क्या है, क्या कितनी चीज़ें वो फॉलो कर रहे हैं, क्या चेंजेस लेके आ रहे हैं अपने लाइफस्टाइल में, वो सब हम वहाँ पर जाके चेक कर सकते हैं। It allow sharing of experience among people with similar health problems, ठीक है, तो इसके थ्रू जो है वो हम एक्सपीरियंसेस को शेयर कर सकते हैं जो जिन्हें सिमिलर हेल्थ प्रॉब्लम्स हमें सबका जाके पता चलेगा, ठीक है। It develops the family initiative in providing for health needs of its member, ठीक है, तो उसमें फैमिली के इनिशिएटिव्स को हम लें, वो फैमिली मेम्बर केयर करने के लिए जो है उनके इनिशिएटिव्स को हम डेवलप कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है that is the कि ये इससे जो है वो हमें एक अपॉर्चुनिटी मिलती है कि हम फर्स्ट हैंड अप्रेजल जो है वो कर सकें होम सिचुएशन का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which type of family nurse contact will provide you with the best opportunity to observe family dynamics, ठीक है, तो यहाँ पर जो है आ, किस टाइप का जो है एक फैमिली नर्स का जो कॉन्टैक्ट है वो आपको प्रोवाइड कर सकता है एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी, जिससे कि जो है वो आप फैमिली के डायनामिक्स को अच्छे से जो है वो चेक कर सकते हैं, ठीक है, अच्छे से उनको जान सकते हैं, ठीक है। तो क्लिनिक कंसल्टेशन, ठीक है, तो क्लिनिक में उनको बुलाया, उनसे बात की, जो भी उनका कंसल्टेशन हुआ वो किया, ठीक है। ग्रुप कॉन्फ्रेंस सबको एक साथ लिया, उनके ग्रुप में जो है वो डिस्कशन किया। होम विजिट करेंगे या रिटन कम्युनिकेशन करेंगे सबके साथ। तो यहाँ पर जो बेस्ट है, जैसे हमने प्रीवियस क्वेश्चन में भी किया, that is the home visit. Home visit के थ्रू जो है वो हमें मैक्सिमम जो है वो उनका जितना भी चीज़ें हैं वो वेल टू नोन हम हो जाते हैं उनकी फैमिली सिचुएशन सब चीज़ों को लेकर, ठीक है। So this is all about my today's lecture. तो I hope आपको कंटेंट अच्छा लगा हो, चीज़ें समझ में आई हो, ठीक है। और जो भी मेरे प्रीवियस जो लेक्चर्स हैं आप उन्हें भी सुने, वहाँ से भी आपको वेरियस कंटेंट जो है वो वहाँ पर मिलेगा, ठीक है। और आने वाले और video लेक्चर्स में जो मैं बहुत सारे और क्वेश्चंस ऐसे ही कवर करूँगी। सो, अगर कोई भी आपको आ, कुछ भी चीज़ें क्लियर नहीं होती हैं, कोई भी आप चीज़ चाहते हैं कि मैं आपको अलग से कोई टॉपिक करवाऊँ, ठीक है, इन डिटेल में करवाऊँ एक्सेप्ट फ्रॉम these questions, ठीक है, तो वो भी मैं करवाऊँगी। बहुत सारे टॉपिक्स जो है वो मेरे चैनल पर ऑलरेडी अपलोड भी किए गए हैं, तो आप वहाँ से उनको भी सुन सकते हैं। Thank you.